बिस्मिल्य लेहरम रहें, आज हम देखने जा रहे हैं वो है बुलियन अल्जिब्रा, बुलियन अल्जिब्रा जो है बैनरी वेरेबल के धरिम्यान वो काम करता है, तो बैसिक पॉस्टिलेट्स और जो बैसिक लॉस है, उस पर जाने से पहले हम देखेंगे कि बैनरी नंबर किसे कहते है? बैनरी नंबर जो होता है बैसे हम समझ सकते हैं कि बैनरी का मतलब ही 2 होता है तो यहां पर नही 0 और 1 हम समझेंगे 0 और 1 ही रहेगा जिसे बैनरी क्यते है binary language अब हम दखेंगे that binary variable किसे किसे कहते है binary variable a से लेकर के z तक any variable कौन सा भी variable प्रिफर कर सकते वह एक variable जो है वह दौनों के उपर stand करता जूरो और 1 दो भी वह सकता है अब यहाब का व्न अब फिल वक्त हम इससे माँने दो भी है जुरो और मॉर्न आए अब इसाता है बेसिक लोजिकल मल्टिप्लिकेशन बेस एंड फंक्शन आप देख लिए फर एक्जाबल में पास बैनारी नंबर का सेट है जो है 0001 1011 यह में पास बैनारी नंबर की गुंजाश पॉसिबिलिटीस है इस स्याथ में पास और गुंजाश नहीं अगर यह 2-bit बैन नंबर है अगर में पास 3-bit बैन नंबर होगा तो इसकी सीक्वेंस लगाएगी 00000001 101011 इस तरह से करके पुरा आखरी तक ट्रिपल वन आपको बनेगा तक आप जाएगे यह जो है 3-bit बैनेरी नंबर आप कहेंगे पर इससे आप जो है 2-bit बैनेरी नंबर कहेंगे तो इसमें 000011011 अब मैं इसके दर्माइं जो सो डिफर्ट डिफर्ट फंक्शन को अप्लाई करना चाहाँ सबसे पहले मैं and function को मैं देखना चाहाँ कि इसमें जो है सो मैं and apply करना चाहाँ जैसा कि and operation and जो है वो multiply के निशानी है यह वो multiply करेगा दोनो inputs के दर्मियान अब हम देखेंगे कि इसको output क्या आएगा अगर मेरे पास दोनो inputs 00 रहें जहर जानी है जाहरी से बाद 0 होगा जोरवणा यह भी जोर बनेगा यह यह बन मनें तो यह हम इसने टोबित बैनेरी इंफारमिशन के दर्मियान हम multiply करे उसी दरहां से आप जह है आप 3 बिट के दर्मियान भी आप कर सकते जैंहां बिल्विल कर सकते आप तो इसके पूरों के वैल्यू आपको 0, 0, 0, 0 आएगे सिर्फ आपको आखरी का वैल्यू 1 आएगा जिसमें ट्रिपल वानो तो अगर अगर आपके पास पूरे इंपूट जो है 1 रहे उसी सूरत में आपको और पूट वन आएगा वरना आपको और पूट जो है 0 ही आएगा अब आएए यह तो हो गया आएड के बारे में अब हम देखते हैं और के बारे में अगर मेरे पास सिता से दो नंबर है 0, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 1 अब मैं इनके दर्मियान जो है मैं आड करना चाहता हूँ प्लस में करना चाह रहा हूँ इन दोने के दर्मियान देखिए 0, 0, 0 यह आपका जो है एंट रहेगा सॉरी माफ करना यह आपका और अगर 0, 0 अगर आप करेंगे तो आपको 0 ही बनेगा प्लस 1 करें तब भी 1 रहेगा 1 प्लस 0 करेंगे तो 1 रहेगा 1 प्लस 1 रहेगा यहां पर 2 जो है नहीं आएगा क्योंकि यह हम जो है binary numbers में है क्योंकि binary means 0 और 1 इससे हटके तीसरी गुंजाश नहीं आगी क्योंकि binary numbers के अंदर कोई negative number नहीं रहेगा सिर्फ positive रहेगा और साथ ही साथ इसमें कोई fraction number भी नहीं आएगा जो भी आपको बोलना रहेगा वह सिर्फ 0 और 1 दोने के दर्मियान आप कहना पड़ेगा यह तो basic postulates 0 और 1 के दर्मियान जो है and और और हमने देखा उसी तरह से हम देख लेते हैं कि not कि से कहते है देखे not का अगर आप इसको zero input दिये इसको compliment कर दिये तो आपको one आएगा अगर one का compliment करेंगे तो zero आएगा तो यह compliment process है reverse process है एकदम यह समझें कि आप लठा है 0 का उलठा 1 है 1 का उलठा 0 है यह तो हो गया and or not अब आईए हम जो है boolean properties हम देखते है boolean properties हम देखेंगे boolean properties में सबसे पहले हम properties of and function हम देखेंगे and जो function है हमारा उसके हम basic properties हम देखेंगे and function and function के जो properties है मेरे पाद एक variable x है वह x को मैं 0 से इंटू करना चाहरू वह x variable को 1 से करना चाहरू और फिवह x variable को मैं जो है 1 को जो है x x variable से करना चाहरू और 0 को x variable से मैं multiply करना चाहरू देखते हैं के चारों का output क्या आएगा देखें x 0 से आप obviously 0 से आप किसको भी multiply करें आपको 0 ही आएगा पर x into 1 आप करेंगे तो आपको जो है same variable x ही आएगा यहां पर भी 1 into x के या x into 1 के answer तो आपको x ही आएगा और दूसरी जानीब 0 into x अगर आप करेंगे तो answer आपको 0 ही आएगा यह तो basic properties जो है and function के वागे उसी तरह से और function के भी हम देख लेंगे के और function यानि अगर मेरे पास एक variable और एक number 0 का हो जैसे अगर मैं x plus 0 करो तो या 0 plus x करो तो या फिर 1 plus x करोंगा अगर मैं x plus 0 करोंगा तो answer मिज़को x आएगा 0 plus x करोंगा तब या answer मिज़को x आएगा अगर मैं 1 plus x करोंगा तो answer यहां में बहुराबत confusion ही कि आप आप याद रख लिजिए यह बाद यह आपका binary variable है और यह आपका 1 है तो कभी भी 1 को आप binary variable से add नहीं कर सकते नहीं बलके x चाहे कोई भी binary variable की क्यों नहीं हो आप 1 को अगर किसी binary variable से add करने जाएगे तो उसका answer आपको 1 ही आएगा यह boolean loss में से है यह तो बात समझ में आ गए आपको अब हम जो इंपोर्डेंट जो प्रॉपर्टी देखने जा रही है जो कि अगर मेरे पास suppose कि मेरे पास दो binary variable है एक x और एक x बात अब मैं दोनों को combine करने जा रहा हूं कमबाइन यानि मैं दोनों variable को addition से combine करोंगा मिलाऊंगा और multiplication से मिलाकर देखोंगा जैसा कि x प्लस x-bar x इंटू x-bar x इंटू x बार है ठीक है या फिर x इंटू x है या फिर x x-bar x-bar इंटू x-bar है या फिर आप समझे के x-bar प्लस x-bar क्या होगा या फिर x-plus x इतनी गुंजाश हमाय पस नहीं करें यानि एक दो variable को मैं जो है multiply भी करके देखना चाहरा हूं और add भी करके देखना चाहरा हूं सबसे पहली बात x-plus x-bar जो होता है वह आपको answer जो है वह आपको 1 देगा या बात याद रख लीजिए यह billion loss में से x-plus x-bar same variable को हम with its complement इसके complement से add करने जा रहे है तो इसका answer आपको जाहरी सी बात 1 आएगा वह billion loss में से अगर multiply करने जाएगे same variable with its complement इसके complement के साथ इसके उलठे वाले के साथ आपको answer जो है 0 है अब रही बात x into x normal जो आपका algebra होता है x into x तो x-square होना चाहिए पर यहाँ पर वह x-square वह concept नहीं बलके x ही आपको आएगा similarly x-bar into x-bar x-bar ही रहेगा यहाँ पर x-bar normal algebra में जो है जो normal algebra है इसमें आप देखेंगे के 2x होता है पर यह 2x जो है गलत है 2x नहीं आएगा बलके x-bar into x-bar x-bar प्लस x-bar जो है वह x-bar ही होगा उसे तरह से x-plus x भी x होगा तो अब आपने देखा कि हमने एक variable को उसके complement से add कि multiply किया उसका और पूरे किसस हमने देखें आईए हम चंद लाओ हम देखें सबसे पहले हम देखेंगे के commutative law कि से कहते है commutative law कि से कहते है commutative law कि से कहते है हम देख लेए कहते है commutative law x into y जो है y into x के बराबर होता है उसे तरह से x plus y जो है y plus x के बराबर का इसे हम commutative law कहेंगे next जो है distributive law distributive law distributive law जो हैगा वो कुछ इस तरह हाथ से रहेगा आपको यहनि x into y plus z plus xy plus xz यहनि सबसे पहले आप x को y से multiply करो फिर z से बराबर x into y, xy हुआ यह x into z xz हुआ इसका एक और भी हो सकता है जानि अगर मेरे पास एक और case है x plus y z x plus y z जो है वो x plus y और x plus z भी हो सकता है यह law है आपको याद रखना पड़ेगा यह x plus y into x plus z z भी हो सकता है इतना distributive law हो गया अब हो associative law भी है associative law associative law कहते है x plus y plus z equals to x plus y plus z यह अपका associative law हो गया absorption law यह बहुत important रहेगा absorption law absorption law absorption law वो बड़ा important रहेगा वो इस तरह से रहेगा for example कि आपके पास x plus xy अगर रहेगा तो इसकी value x ii की इसको प्रूफ करने के दो तरीख है आप जाए तो इस पर direct distributive law अप्लाई कर सकते है distributive law आप इस पर direct अप्लाई कर सकते है यह law आप इदर अप्लाई कर लो या फिर आप जो है x अगर आप common लेंगे तो one plus y बचाएगा और one plus y जो है हमने भी पढ़ा है कि वह one one होगा तो one into x जो है आपको answer xy आएगा जो के हम sign की है तो यह होगा आपका absorption law यहाँ एक variable यहाँ पर जो है अब्जर्व हो जाए रहे है x into x plus y यह भी आपको x ही होगा जी हाँ अगर आप उसको bracket open करे x into x x square plus xy x square तो x ही होगा xy फिर x अगर आपका common लेंगे तो one plus y बचाएगा जो के x ही होगा तो x into x plus y जो है x ही रहेगा next जो है आपका absorption law वो x plus x bar y जो है आपको x plus y बचेगा क्योंकि अगर आप same law यहाँ पर अगर आप apply करेंगे तो इसके जरीए आपको यह बन जाएगा आपको यह answer आएगा proof है कि हम देख लेंगे ऐसे यहाँ सब से पहले क्या है x plus x bar into x plus y हाँ यह क्या होगा आपका one होगा अभी हमने bullion loss में देखा x plus y जो है बच जाएगा as it is जो क्या गया और एक आखरी जो है आपका law जो बचा हुआ है वह आख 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 करेंग आख अगर आप x plus y whole bar अगर हम करेंगे तो वह x bar y bar होगा और शिदारत अगर x y bar करेंगे तो वह x bar plus y bar होगा जी हाँ, याँ अगर आपके पास whole complement है अगर आपके पास whole complement है और whole complement है तो ब्रैकेट के नदर देह जाएगे कि साइन क्या है अगर वह x plus है तो वह x bar in 2 में तब्दिल हो जाएगी याँ प्लस है तो x bar in 2 में तब्दिल हो जाएगी नहीं अगर आपके पास whole complement है पर x bar in 2 की है तो वह x bar in 2 प्लस में तब्दिल हो जाएगा और अब x bar in 2 अब जितने भी variables है वह variables के आप आप complement distribute कर सकते है यह फंक्शन जो है दिमोगन्स लोगाएं तो अभी आपने पूरा complete जो है billion laws, billion properties, billion functions आपने देखा binary number किसे कहते है, binary variable किसे कहते है तो इंशाल हम next class जब हम आएंगे तो next class में हम लोग इसके base पर problem solve करेंगे उसके देखना ना भूलिये अल्ला की इफाद करें, अल्ला अफिस